नमस्कार, Himachal Abhi Abhi देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ अवंतिका खत्री और बात करेंगे Himachal Pradesh में कुदरत का जो कहर बरप रहा है उस पर। हिमाचल में भले ही मौसम अब साफ हो गया हो, लेकिन तबाही अभी भी हो रही है। खास तौर पर ज़िला सोलन की बात करें तो यहाँ पर shamti क्षेत्र में जमकर तबाही बरप रही है। ये पूरा का पूरा इलाका जो है वो खतरे से खाली अब नहीं रहा है। यहाँ पर एक एक कर घरों के गिरने का सिलसिला लगातार जारी है। पहले जो है दो दिन आपने देखा, पिछले दो दिन लगातार यहाँ पर मकान कुछ गिरे और आज भी आपको बता दें कि यहाँ पर मकान गिरे हैं। दो मकान यहाँ पर पूरी तरह से ध्वस्त हो चुके हैं और लगभग दो से तीन मकान यहाँ तस्वीरों में भी आप देख रहे होंगे कि हवा में लटक चुके हैं। आपको बता दें कि shamti में बहुमंजिला मकान एक पहले दिन गिरा था, उसके बाद लगा उसके बाद जो है जिला प्रशासन ने दो दिन पहले ही इस इलाके में खतरे को भांपते हुए इस पूरे इलाके को खाली करवा लिया। पूरा रिहायशी इलाका था। आज से हफ्ता भर पहले अगर आप इस इलाके की बात करें तो यहाँ पर चहल पहल थी, कई परिवार यहाँ रहते थे, लेकिन दो दिन पहले जिस तरह से यहाँ एक मकान गिरा उसके बाद ये पूरा इलाका खाली करवा लिया गया है। लोग अपने घरों का कीमती सामान लेकर यहाँ से दूसरी जगह पर गए हैं, कुछ अपने रिश्तेदारों के पास रह रहे हैं, कुछ शिविरों में रह रहे हैं। और आपको बता दें कि ये जो पूरा का पूरा इलाका है shamti का, यहाँ पर लगभग पचास घर ऐसे हैं जिनमें बताया जा रहा है कि दरारें आ चुकी हैं और जिसके चलते प्रशासन ने एहतियात के तौर पर पूरे इलाके को खाली करवाया है। और आपको बता दें कि आज भी यहां पर दो घर गिर गए हैं, दो बिल्कुल हवा में लटक रहे हैं। ऊपर से अगर आप तस्वीरों में देख पा रहे होंगे, जो सबसे ऊपर एक सफ़ेद घर यहाँ पर नजर आ रहा है, उसके बारे में भी ये ये, ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, आप देखिए कि किस तरह से ये मकान भी गिरने की कगार पर है। और अगर ये ऊपर वाले मकान गिरना शुरू होते हैं तो नीचे तक आपको फिर तबाही ही तबाही देखने को मिलेगी। हर एक मकान यहाँ पर इस वक्त डेंजर जोन में है। हालांकि लोग अपना कीमती सामान लेकर यहां से निकल चुके हैं, दूर खड़े होकर सिर्फ देख रहे हैं कि जिन आशियानों को बनाने के लिए उन्होंने बरसों मेहनत की और एक एक पाई जोड़कर इतने घर जो है उन्होंने अपने लिए, अपने परिवार के लिए जो घर बनाया, सपनों का घर बनाया, वो चंद मिनटों में पलक झपकते ही यूं धराशायी हो रहे हैं। कुछ मकान पहले ही ध्वस्त हो चुके हैं, दो मकान आज यहां पर गिरे हैं। उसके अलावा आप ये देखिए कि ये तस्वीरें आज की हैं, जो मकान यहां पर पूरी तरह से <coughs> ध्वस्त हो चुका है। खतरा पूरे इलाके पर मंडरा रहा है। देखिए जो रास्ते हैं वो भी पूरी तरह से डैमेज हो चुके हैं।
और बस अब यहाँ पर जो बचा है वो यही कि सिर्फ और सिर्फ मलबा ही मलबा। और खतरा क्योंकि सारे घरों पर है, कई घरों में बहुत बड़ी बड़ी दरारें आ चुकी हैं, तो लोग केवल बेस, बे, बेबस होकर यहाँ पर ये देख रहे हैं तबाही का मंजर और सिर्फ और सिर्फ उनकी आंखों में आंसू हैं, क्योंकि अपनी आंखों के सामने वो अपनी पूरी संपत्ति को, अपने पूरी जो उनकी जमा पूंजी थी उसे तबाह होते हुए देख रहे हैं। shamti इलाके के लोगों ने अब प्रशासन से एक ही मांग की है कि उन्हें एक ऐसी जगह दे दी जाए जो बिल्कुल सुरक्षित हो, जहां पर वो रह सके अपने परिवार के साथ। देखिए कई परिवार यहां पर रहते हैं, आप पूरा एक तरह से आप मान के चलिए कि पूरी की पूरी कॉलोनी थी और पूरी ही कॉलोनी खतरे की जद में आ गई है। रोजाना यहाँ पर मकान यूं गिर रहे हैं जैसे ताश के पत्ते गिर रहे हों, एक एक करके हर मकान ध्वस्त होता हुआ नजर आ रहा है। कुछ मकान जो अभी आपको ये ठीक नजर भी आ रहे हैं, उनमें भी आप देखिए कि कितनी बड़ी बड़ी दरारें आ गई हैं। जरा सा झटका और ये सब इलाका तबाह हो जाएगा। जो इलाका कुछ दिन पहले हंसी खुशी से गूंज रहा था, जहां पर बच्चे खेलते थे, जहां पर महिलाएं बातें करती थी और रोशन था ये पूरा इलाका, आज ये पूरा इलाका वीरान हो गया है और ऐसी तबाही इस shamti इलाके में मची है कि हर कोई हैरान परेशान है। shamti बाईपास की बात करें, वहां पर भी दरारें आ गई हैं। पूरा का पूरा इलाका काफी ज्यादा इस वक्त यहाँ पर जो है खतरा जूझ रहा है। इसके अलावा आपको बता दें कि पूरे इलाके को असुरक्षित घोषित कर दिया है प्रशासन की ओर से। यहाँ पर किसी को अंदर जाने भी अब जो है आगे जाने भी नहीं दिया जा रहा है। जिन लोगों ने अपना सामान कुछ एक कीमती निकालना था वो लोग भी अपना सामान निकाल चुके हैं, लेकिन अब यहाँ खतरा बढ़ चुका है, इसलिए लोगों को जाने भी नहीं दिया जा रहा है। कुदरत की तबा कुदरत ने जो कहर इस इलाके में बरपाया है, शायद ही वो shamti इलाके के लोग कभी भूल पाएंगे, क्योंकि उनकी सारी उम्र की जो कमाई थी वो यहाँ अब उस पर भयंकर खतरा मंडरा रहा है। और ये देखिए, ये कहानी भले ही ये इस वक्त जो घटना हो रही है, भले ये shamti की हो रही हो, लेकिन ये हमारे लिए एक हाई टाइम है ये बात सोचने की कि जिस तरह से हमने पहाड़ों को चीर कर निर्माण कार्य किए हैं, क्या वो सही किया है या फिर एक ना एक दिन सबको इसी स्थिति से गुजरना पड़ेगा कि अपने मेहनत से बनाए हुए आशियाने छोड़कर कहीं दूर जाना पड़ेगा और अपनी आंखों के सामने अपनी मकानों को इस तरह से ध्वस्त होना देखना पड़ेगा। कितना दुखदाई ये मंजर होगा उन तमाम लोगों के लिए जो कभी इन घरों में रहते थे, मगर सच ये है कि यहाँ पर कुदरत कहर बन पर बनकर जो है इन मकानों में मकानों पर टूट रही है। और सबसे बड़ी बात यह, ऐसा नहीं है कि ये मकान बहुत ज़्यादा पुराने हैं। आप देखिए कि नए निर्माण यहाँ पर हुए हैं, कुछ मकान तो ऐसे हैं जिनका अभी निर्माण कार्य चल रहा है, मतलब वो पूरे बन भी नहीं पाए हैं, लेकिन उससे पहले ही यहाँ पर कुदरत ने भयंकर तबाही मचा दी है। और लगातार देखिए, हालांकि प्रशासन की टीम यहाँ पर मौके पर पहुंची हुई है और जानी नुकसान यहाँ पर नहीं है, क्योंकि ये मकान जो है दो दिन पहले ही सारा एरिया खाली करवा लिया गया है। लेकिन यहाँ पर रहने वाले लोगों ने अब प्रशासन से ये मांग की है कि उन्हें उचित मुआवजा दिया जाए और उनकी इस तबाही के मंजर में जो है उनकी मदद की जाए। वहीं दूसरी ओर अगर हम बात करें तो देखिए, rescue operation Himachal Pradesh में चल रहा है, उसी बीच तबाही की तस्वीरें भी आ रही हैं और उसी बीच कुछ ऐसी बातें भी निकलकर सामने आ रही हैं जहां पर बहुत सारे पर्यटक फंसे हुए हैं, लेकिन उन तक मदद भी नहीं पहुंच पाई है। ऐसी ही एक तस्वीर जो है कसौली से सामने आई है, जहां पर नाहरी पंचायत की अगर हम बात करें तो वहां पर कुछ एक परिवार फंसे हुए हैं। पंजाब, हरियाणा और दिल्ली के रहने वाले ये पर्यटक बताए जा रहे हैं। आपको बता दें कि मशोबरा से नाह-, नाहरी रोड जो है वहां पर भूस्खलन हो गया था, जिसके कारण ये रास्ता बंद हो गया था। और हालांकि पिछले दिन यहां पर प्रशासन की टीम गई भी थी रास्ता खोलने के लिए, लेकिन बताया जा रहा है कि जहां पर भूस्खलन हुआ है उसके चलते कुछ घर हैं उन पर खतरा मंडरा गया है और वहां पर रहने वाले लोग अब ये कह रहे हैं कि पहले, अ, आप नीचे डंगा बनाइए और उसके बाद ही इस रास्ते को खोलिए ताकि घरों को किसी तरह से कोई नुकसान ना पहुंचे। मगर, अ, उन्होंने स्पष्ट तौर पर यह कह दिया है वहां के लोगों ने कि हम मलबा तब तक हटाने नहीं देंगे। मगर ऐसी स्थिति में ये जो बाहर से लोग आए हुए हैं ये बेचारे वहां पर फंस कर रह गए हैं और अब इन्होंने प्रशासन से ये गुहार लगाई है कि इन्हें जल्द से जल्द यहाँ पर मदद पहुंचाई जाए और इन्हें यहाँ पर निकाला जाए। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि छोटे-छोटे मासूम बच्चे भी हैं इनके साथ, एक-एक दो-दो साल के बच्चे इनके साथ हैं और ऐसे में इन्हें काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि प्रशासन कल भी रास्ता खोलने के लिए गया था, लेकिन जो वहाँ के स्थानीय लोग हैं वो, अ, ये मा-, कहने के लिए तैयार नहीं है कि जब तक, उनका यही कहना है कि जब तक दंगा नहीं लगता तब तक जो है मलबा नहीं हटाने दिया जाएगा। जबकि प्रशासन का तर्क है कि डंगा लगने में समय लग सकता है। प्रशासन ने हालांकि लोगों से यही अपील की है कि फिलहाल रास्ता खोलने दिया जाए ताकि जो पर्यटक फंसे हैं या बाकी कुछ और लोग फंसे हैं उन्हें निकाला जा सके। खैर, इन लोगों का क्या कुछ कहना है, क्या गुहार इन्होंने सरकार से लगाई है, वो हम आपको सुनवाते हैं।
नमस्ते जी।
ਸਾਡੇ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ, ਇਹ ਫੈਮਿਲੀ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ, ਸਾਰੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਨਾਰੀ ਗਾਂਵ, ਨਾਰੀ ਰੋਡ, ਚਟਿਆਣ ਗਾਂਵ ਦੇ ਕੋਲ ਰਸਤਾ ਗਿਰਿਆ ਪਿਆ, ਤੋ ਅਸੀਂ 5 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਹੀ ਫਸੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਵੀ ਫਸੀਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਇਹ ਰਸਤਾ ਸਾਫ਼ ਕਰਕੇ ਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਵਾਪਸ ਭੇਜਿਆ ਜਾਵੇ, ਸਾਡੀ ਇਮਦਾਦ ਕਰੋ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਤੰਗ ਹੋਏ ਪਏ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਸਭ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲਿਆ, ਕੱਲ ਕੋਈ ਆਏ ਵੀ ਸੀ ਪੀਡਬਲਯੂਡੀ ਵਾਲੇ, ਤੋਂ ਕੋਈ ਗਾਉਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਣੀ, ਕੋਈ ਰੋਕ ਦਿੱਤਾ, ਰਸਤਾ ਖੋਲਣ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ। ਸਾਡੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਐਸਡੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਐਮਐਲਏ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਇਮਦਾਦ ਕਰੋ।
तो सुना आपने क्या कुछ पर्यटकों का यहाँ पर कहना है। कुल मिलाकर बात करें तो Himachal Pradesh में लगातार आफत की तस्वीरें अब देखने को मिल रही हैं। वहीं मनाली से बात करें तो मनाली में हालात अब सुधरने लगे हैं, बिजली पानी जैसे ही वहां पर आ गया है तो उसी के साथ तबाही की तस्वीरें भी दिखने लग रही हैं। मनाली से बीते दिनों पीआरटीसी की जो एक बस है वो लापता हो गई थी। ये जो बस है अब इसको लेकर एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। आपको बता दें कि ये ब्यास में डूबी हुई बस मिली है। बताया जा रहा है कि रविवार के दिन जो है ये बस आई थी, मनाली का इसका रूट था, लेकिन तबाही बरपी और उसके बाद संपर्क नहीं हो पाया। वहां पर बस की तलाश भी लगातार की जा रही थी कि आखिर बस गई तो गई कहाँ। लेकिन अब जब पानी आज सुबह यहाँ पर आप कह सकते हैं कि जलस्तर कम हुआ, उसके बाद ये बस की तस्वीर निकलकर सामने आई है। और आपको बता दें कि इस बस में अंदर जो है एक व्यक्ति की का शव भी बरामद हुआ है। बताया जा रहा है कि ये शव ड्राइवर का है। फिलहाल पुलिस और प्रशासन ने शव को कब्जे में ले लिया है और कंडक्टर अभी भी मिसिंग है। कंडक्टर का फिलहाल कोई पता नहीं चल पाया है और ये भी स्पष्ट नहीं हो पाया है कि क्या जिस वक्त ये बस इस हादसे की चपेट में आई है, क्या उस वक्त इस बस में केवल कंडक्टर और ड्राइवर ही मौजूद थे या कुछ और लोग भी मौजूद थे, ये ये बात भी अभी स्पष्ट नहीं हो पाई है। और ये केवल एक तस्वीर नहीं है। देखिए, अगर हम बात करें जैसे जैसे अब नेटवर्क आ रहा है इलाकों में, वैसे वैसे तबाही की तस्वीरें और भी आ रही हैं। ब्यास में सैकड़ों वाहन आप कह सकते हैं कि इसी तरह से डूब गए हैं, जिनका कुछ अता पता नहीं लगा है। और ये तस्वीरें आप देखिए कि तीर्थन घाटी से निकलकर सामने आई हैं। बंजार की तीर्थन वैली की ये तस्वीरें सामने निकल कर आई हैं, जहां पर बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। यहां पर ना बिजली की सुविधा है अभी, ना पानी है बताया जा रहा है। रास्ते भी क्योंकि बंद हैं बहुत सारे और सिग्नल की दिक्कत भी आ रही है, मगर तबाही तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं। जो इलाके कुछ दिन पहले आप कह सकते हैं कि पूरी तरह से खुशनुमा माहौल था, जहां पर लोग प्रकृति को देखने के लिए पहुंच रहे थे, शांत सौम्य वातावरण को देखने के लिए पहुंच रहे थे, वहां अब सन्नाटा पसरा हुआ है। लोग या तो इन इलाकों से कहीं चले गए हैं सुरक्षित स्थानों में, या जिनके घरों को नुकसान पहुंचा है वो अपने घरों को इस वक्त ठीक करने में जुटे हुए हैं। कुल मिलाकर इलाके वीरान हो चुके हैं। खासतौर पर जिन इलाकों में बहुत ज़्यादा खतरा है उन्हें तो प्रशासन ने ही खाली करवा लिया है। कई घर तबाह हो गए हैं और अभी भी आपको बता दें कि ये तबाही की पूरी तस्वीरें नहीं हैं, अभी भी बहुत जगह पर स्थिति आप कह सकते हैं कि क्योंकि नेटवर्क नहीं है या बिजली नहीं मुहैया हो पाई है कुछ एक जगह पर अभी तक, तो वहां पर कितनी तबाही हुई है इसका अनुमान भी फिलहाल नहीं लगाया जा सकता। खैर, इसी बीच एक और जो बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, आपको बता दें कि कल बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा भी बाढ़ प्रभावित इलाकों का दौरा करेंगे। मंडी, kullu और मनाली का वो भी दौरा करेंगे। आज जयराम ठाकुर जो कि पूर्व सीएम रहे हैं Himachal Pradesh के, उन्होंने केंद्रीय गृह मंत्री से मुलाकात भी की है और उन्हें आश्वासन भी दिया गया है जयराम ठाकुर को केंद्रीय गृह मंत्री ने कि हर संभव सहायता जो है Himachal Pradesh की इस स्थिति में, आपदा की स्थिति में की जाएगी। तो कुल मिलाकर आप देखिए तो तबाही ही तबाही है। सरकार, प्रशासन अपने स्तर पर काम कर रहा है। लगातार यहां पर rescue operation चल रहे हैं। अभी तक हजारों टूरिस्ट को निकाल लिया गया है। कई जगह पर rescue operation पूरे हो भी गए हैं। चंद्रताल से जुड़ी हुई इस वक्त की जो बड़ी खबर निकल कर आ रही है, 80 सैलानी जो हैं, 80 टूरिस्ट चंद्रका चंद्रताल से लोसर पहुंच चुके हैं। हालांकि चंद्रताल में अब rescue operation खत्म हो गया क्योंकि वहां से तमाम जो 200-250 के करीब लोग थे उन्हें वहां से निकाल लिया गया है, लेकिन अब इनका लोसर पहुंचने का क्रम भी शुरू हो गया। इसके अलावा लगातार देखिए यहाँ पर जो लोग मिसिंग हैं उनके बारे में भी पुलिस प्रशासन की ओर से जानकारियां दी जा रही हैं। बहुत सारे लोग सुरक्षित भी हैं और कुछ लोग होटल्स में हैं। प्रशासन का यही कहना है कि देखिए नेटवर्क नहीं है, उसकी वजह से कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है। लेकिन हम आपसे भी यही आग्रह करना चाहेंगे कि अगर आपके कोई परिजन कहीं पर फंसे हुए हैं और आपका संपर्क नहीं हो पा रहा है तो जो पुलिस की ओर से हेल्पलाइन नंबर जारी किए गए हैं, आप एक बार उन पर ज़रूर संपर्क करिए और वहां से आपको जो है पुख्ता जानकारी ज़रूर मिलेगी कि आपके अपने कहां पर हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि ये जो आफत Himachal Pradesh में बरसी है, इस पर प्रधान सचिव राजस्व ओंकार ओंकार शर्मा ने जो है जानकारी दी है आज, और उन्होंने बताया कि युद्ध स्तर पर जहां प्रदेश में राहत एवं बचाव कार्य चल रहा है, वहीं सरकार और प्रशासन के स्तर पर लगातार बैठकों का दौर जारी है। फौरी राहत भी लोगों को दी जा रही है। जहां पर बहुत ज़्यादा तबाही हुई है वहां आंकलन भी किया जा रहा है कि कितनी तबाही हुई है, क्या कुछ स्थितियां बनी हुई हैं, फीडबैक अधिकारियों से लिया जा रहा है। और अभी आपको बता दें कि अभी तक अगर आप इस पूरे मानसून की बात करें, जब से ये मानसून सीजन Himachal Pradesh में शुरू हुआ है, लगभग एक जो रफ आंकड़ा निकल कर आया है, नब्बे लोगों की जान जा चुकी है। हालांकि ये बिल्कुल एक रॉ डेटा है और ये आंकड़ा बढ़ सकता है क्योंकि बहुत सारे लोग अभी लापता हैं, बहुत सारे लोग वाहनों के समेत लापता हैं, तो उनके बारे में जानकारियां फिलहाल जुटाई जा रही हैं। उम्मीद यही की जा रही है कि लोग सुरक्षित हों, मगर कुछ एक जो वाहन डूब गए थे उनमें अब कहीं ना कहीं, जिस तरह से आज हम पीआरटीसी की बस की बात करें, वहां पर एक शव बरामद हुआ है। पिछले कल एक जो गाड़ी गिर गई थी उसमें चार लोग लापता हो गए थे, तो उनके बारे में भी यही कहा जा रहा है कि वो भी सतलुज में समा गए हैं। तो इस तरह से यह आंकड़ा बढ़ भी सकता है, प्रशासन की ओर से भी यही कहा, कहा जा रहा है। फिलहाल हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर जो अधिकारी हैं उन्होंने इस पूरे आपदा को लेकर क्या कुछ जानकारी साझा की है।
आंकड़ा है और एनएच जो है वो कितने बंद हैं और सड़कें कितनी बंद है, कोई आंकड़ा है सर इसका?
जो देखिए सड़क, जहाँ तक डेथ की बात है, पिछले कल तक जो थी अठासी डेथ जो रिपोर्टेड है, आ, जो हमारे जब जब से 24 जून से मानसून स्टार्ट हुआ तब तक तब से अठासी नाइन्टी के आसपास हमारी डेथ हुई थी। लेकिन ये आंकड़ा पिछले कल जो है 12 बजे तक का है, ये आंकड़ा बढ़ सकता है क्योंकि आज जो है यहाँ पे क्या नाम एक रामपुर के आसपास एक गाड़ी नीचे गई जिसमें चार लोग मर गए हैं। कुछ एक एक हम रेस्क्यू करके जो किन्नौर के क्षेत्र में एक व्यक्ति की मृत्यु है उसको हमारी टीम ने रेस्क्यू किया। तो ये नंबर जो है ये डायनामिक है, ये बढ़ता रहेगा। हो सकता है कि जो नब्बे के बजाय आंकड़ा जो सौ को भी आज की डेट में पार कर जाए। तो ये तो डेथ की स्थिति है। उसके अलावा जो है आ, ये जो सड़कों की बात आती है तो सड़कों में कार्य चल रहा हुआ अभी भी लगभग जो कल पिछले कल की खबर है उसके आसपास एक हज़ार के आसपास जो अभी भी सड़कें हमारी डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पे बाधित है। उसी प्रकार से ढाई हज़ार के आसपास जो हमारे ट्रांसफार्मर जो हैं वो बाधित हुए हैं, जिसके लिए युद्ध स्तर पे कार्य चल रहा है। ये नंबर दो दिन पहले बहुत ज़्यादा था। उसी प्रकार से वाटर सप्लाई की स्कीमें भी बाधित हुई हैं, लेकिन क्योंकि पिछले दो दिनों से हमें थोड़ी राहत मिली है मौसम की तरफ से, तो ये जो जल्दी से जल्दी ये जो नंबर है अगले कल तक जब हो ये नंबर जो ड्रास्टिकली नीचे आ जाएगा। और उसी प्रकार के हमारे छत्तीस सौ जो रूट है एचआरटीसी के, दो दिन पहले तक चौदह सौ रूट इसमें जो सस्पेंडेड थे, ये नंबर धीरे धीरे जैसे जैसे सड़कें बहाल हो रही है तो ये नंबर भी नीचे आ रहा है। तो मुझे लगता है कि आने वाले समय में जल्दी ही ये काफ़ी नीचे आ जाएगा।
सर कुछ लोग ताकि वो वहाँ
देखिए, जो फंसे हुए लोगों को डिफरेंट डिफरेंट सोशल मीडिया हम लोगों ने किया है। डिजास्टर मैनेजमेंट की तरफ से डिजास्टर मैनेजमेंट की तरफ से आ, दो नंबर जारी किए गए, एक दो सौ सत्तर, दस सौ सत्तर और दस सौ सतहत्तर, वन जीरो सेवन जीरो और वन जीरो डबल सेवन और एक सीएम का जो हेल्पलाइन है 1100 नंबर ये किया है, इसमें कोई भी आ, कर सकते हैं। इसके अलावा अलग-अलग हेल्पलाइन के नंबर भी हैं जहाँ पे लोग अभी भी अगर कोई है तो वहाँ पे कंटेक्ट कर सकते हैं।
तो सुना आपने क्या कुछ यहाँ पर अधिकारियों का कहना है। कुल मिलाकर बात करें तो Himachal Pradesh में rescue operation तेजी से आगे बढ़ रहा है, लेकिन खतरा अभी टला नहीं है। कई जगह पर अभी भी हादसे पेश आ रहे हैं और कल से प्रदेश में एक बार फिर से मौसम खराब बताया गया है। तो ऐसे में आप अपना और अपनों का ख्याल रखें। इसी अपील के साथ अभी मैं आपसे लेना चाहूंगी इजाज़त। नमस्कार।